Hello friends, welcome back to channel. How are you all? I hope all are well. जैसे कि स्लाइड में ही शो ही है मोस्ट इकोनॉमिकल channel, इसके बारे में मैंने प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस किया था, जिसमें मैंने ये बताया कि प्री और मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है, एक क्वेश्चन पूछा जाता है। मेंस में 20 मार्क्स का एक क्वेश्चन, प्री में यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आप चाहे गेट की बात करो, चाहे आईएएस की बात करो, चाहे अदर एग्जाम जो कि सिविल इंजीनियरिंग से रिलेटेड है, तो वहाँ पे यहाँ से क्वेश्चन आते ही आते हैं। जो मैंने यहाँ पे स्लाइड में शो किया है, जितना भी आपको दिख रहा है यहाँ पे ना, ये सारा एफिशिएंट channel है जो कि हमारे सिलेबस में है। अगर क्वेश्चन आएगा यहीं से आएगा। आईएएस की बात करो, अगर प्री की बात करें तो यहाँ से कम से कम आएगा छः सात नंबर के सात या आठ नंबर का आएगा। जो ये स्लाइड है यहाँ पे, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। गेट में भी दो, दो मार्क्स का क्वेश्चन तो आएगा ही आएगा, और, और एग्जाम में भी यहाँ से आता ही है। तो जैसे हमने मोस्ट इकोनॉमिकल सेक्शन के बारे में मैंने पहले ही बता दिया था, मोस्ट इकोनॉमिकल सेक्शन क्या होते हैं, जिसमें कंस्ट्रक्शन कॉस्ट या लाइनिंग कॉस्ट मतलब मिनिमम हो, कम से कम हो, उसको बोलते हैं मोस्ट इकोनॉमिकल सेक्शन। उसमें क्या करना पड़ता है हमें, इसमें हम वेटेड पैरामीटर को मिनिमम करते हैं, कम से कम करते हैं, जिससे कि हमारी डिस्चार्ज करेंगे कैपेसिटी क्या होती है, बढ़नी चाहिए, मतलब इंक्रीज होनी चाहिए। ओके, तो इसमें देखो सबसे पहला है यहाँ पे rectangular channel, most economical rectangular channel. ये मैंने rectangular channel बना रखा है यहाँ पे। ओके, तो जिसकी विड्थ होती है वो ट्वाइस होती है फ्लो डेप्थ की, विड्थ होती है twice of flow depth. Okay, और जो टॉप विड्थ होती है वो ट्वाइस होती है डेप्थ के, विड्थ और डेप्थ इक्वल होती है। अब एरिया क्या होता है, ए इक्वल टू आई स्क्वायर। आपको मैं एक बात बता रहा हूँ, अगर आप सोच रहे हैं कि इसका डेटा तो इतना सारा है, बहुत सारा है, मैं तो आपको एक ही बात बता रहा हूँ, अगर आपके थोड़े बहुत कॉन्सेप्ट है इसमें, मतलब थोड़ा बहुत मतलब पहले पढ़ा है ये, तो आपको एक ही चीज याद रखना है। अगर आपने पहले भी नहीं पढ़ा है, अगर आपको एरिया और पैरामीटर के बारे में नॉलेज है, एक तो होता है वेटेड एरिया, वेटेड एरिया जहाँ तक मतलब सरफेस गीला है वाटर से, ठीक है, जो भी बाउंड्री वाटर के कॉन्टेक्ट में उतना एरिया, जो भी बाउंड्री वाटर के लिक्विड के कॉन्टेक्ट में उतना ही पैरामीटर, बस इतना आपको याद रखना है। और क्या याद रखना है वो मैं बता रहा हूँ यहाँ पे, <coughs> sorry, B equal to two Y. आपको याद रखना है कि B equal to two Y का मतलब क्या है, बी इक्वल टू वाई मतलब विड्थ डेप्थ के ट्वाइस है। अब आपको यही याद रखना, मैं बताऊंगा कौन सा याद रखना आप लोग, ओनली दिस। ओके, अगर ये याद हो गया तो और सारे आपके पैरामीटर्स मिल जाएंगे। देखो जब विड्थ इतनी है तो टॉप विड्थ भी उतनी होगी। आप खुद बताइएगा इसका पैरामीटर कितना होगा, आप बताएंगे जितना भी लिक्विड के कॉन्टेक्ट में सरफेस कौन कौन सा, Y, Y, two Y plus B, two Y plus B, two Y plus B है, टू वाई प्लस बी। जब टू वाई प्लस बी के साथ मैं बी ऐड कर दूंगा, बी तो यहाँ तो फोर वाई बन जाएगा। ओके, फोर वाई बन गया, मतलब पैरामीटर कितना है फोर वाई। और इसी तरह से क्या करना है, आर इक्वल टू क्या होता है, ए बाई पी।
R equal to wetted area by wetted perimeter. तो ये कितना बचा है, वेटेड एरिया कितना है अभी तक? हाँ, आपको वेटेड एरिया कैसे निकालना है, ये डेप्थ तो आपको पता चल गई कितनी है वाई, और विड्थ कितनी है टू वाई। मैंने बोला कि विड्थ को याद रखना और सारे डेटा आप खुद ही निकालोगे तो क्या आएगा टू वाई स्क्वायर। और आपको पता है आर इक्वल टू क्या होता है ए बाई पी। जब R equal to A by P होता है तो ए की वैल्यू कितनी है टू वाई स्क्वायर, पी की वैल्यू कितनी है फोर वाई, तो ये आएगा वाई बाई टू। और डी इक्वल टू क्या होता है हाइड्रोलिक डेप्थ, जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जब हम फ्रॉड नंबर निकालते हैं V by root G D, तो वही होती है हाइड्रोलिक डेप्थ। और आर का यूज कहाँ करते हैं हम, हाइड्रोलिक रेडियस का। जनरली अगर हम डिस्चार्ज या वेलोसिटी कैलकुलेट करते हैं तो वहां पे इसका रोल ज्यादा रहता है, और इसका रोल है चैनल का एनालिसिस करने में। अब देखो जेड इक्वल टू कितना है A Q by T. A Q by T क्या है कि देखो ए क्यू बाई टी का मतलब root A Q by T क्या है सेक्शन फैक्टर। अब मैंने यहाँ पे सारा डेटा लिख रखा है कि मतलब बी क्या है, विड्थ ऑफ चैनल, वाई क्या है, डेप्थ ऑफ चैनल, टी है टॉप विड्थ, ए आपका वेटेड एरिया, पी है वेटेड पेरीमीटर एंड are है हाइड्रोलिक रेडियस, ठीक है, हाइड्रोलिक रेडियस, डी आपका है हाइड्रोलिक डेप्थ और जेड है आपका सेक्शन फैक्टर। सारी चीज मैंने, मैं आपको ये बता रहा हूँ, ऐसे स्लाइड आपको कहीं नहीं मिलेगा जो कं-, जो कंटेंट मैंने यहाँ पे लिखा है ये एफिशिएंट चैनल के बारे में। इसमें मैंने हर एक चीज लिख रखी जो भी यहाँ पे मतलब शेप्स है, जैसे rectangular channel है, मोस्ट इकोनॉमिकल rectangular channel है, मोस्ट इकोनॉमिकल, अ, कौन सा है आपका, हाँ ये मोस्ट इकोनॉमिकल triangular channel है और मोस्ट इकोनॉमिकल trapezoidal channel है। ये सारी चीज मैंने इसमें डिटेल में लिख रखा है, जो भी चीज है, चाहे कोई साइड पूछे, चाहे टॉप विड्थ पूछे, चाहे आर की वैल्यू पूछे, चाहे हाइड्रोलिक डेप्थ पूछे, चाहे एरिया पूछे, चाहे पेरीमीटर, चाहे कुछ भी पूछे, यहाँ पे सारा है। ये मैंने इसलिए मेंशन किया यहाँ पे कि बी क्या होता है, हर एक जितने भी यहाँ पे चैनल है और चैनल में भी लागू है। बी अगर यहाँ पे विड्थ है, यहाँ भी विड्थ है, तो यहाँ विड्थ है, हर जगह विड्थ होगी, और वाई डेप्थ है तो यहाँ हर जगह डेप्थ होगी, टी टॉप विड्थ है तो हर जगह टॉप विड्थ होगी। तो मोस्ट इकोनॉमिकल, अब देखते हैं इसके बाद मोस्ट इकोनॉमिकल। और हाँ दूसरी बात है कि जो हमारे पास मोस्ट इकोनॉमिकल rectangular channel होता है वो हमेशा हाफ होता है किसका, स्क्वायर का। <coughs> सॉरी। अब मोस्ट इकोनॉमिकल triangular channel, हाँ triangular channel में एक बात याद रखना, मैंने प्रीवियस उसमें बता रखा, जब मैंने वो एक लेक्चर बनाया था उसमें मैंने बता रखा है, जिसमें मैंने एफिशिएंट चैनल के बारे में डिस्कस किया था लेक्चर में। तो हमेशा एक बात याद रखना, जो वर्टिकल की स्लोप होनी है वो वन वर्टिकल टू एम हॉरिजेंटल। अगर कभी ऐसे दे दी स्लोप टू वर्टिकल थ्री हॉरिजेंटल, तो आपको ना वर्टिकल को हमेशा वन बनाना है, ओके। तो ये बात ध्यान देना है। तो मोस्ट इकोनॉमिकल triangular channel में एम की वैल्यू कितनी होती है वन, टी की टॉप विड्थ कितनी होती है टू वाई, ए की वाई स्क्वायर, और इसकी हर साइड क्या होती है A B B C, A B B C कितनी होती है रूट टू वाई, ओके। और अगला होता है P equal to two root two Y. ये सारी चीज मैंने लिख दी, ये खुद ड्राइव कर रखा मैंने, सारी ड्राइव करके ही लिखी है मैंने, ये खुद ही ड्राइव की है और सारी मैंने लिख रखी। Theta equal to forty five degree, R equal to Y by two root two, D equal to hydraulic Y by two, Z equal to root A cube by T. और इसमें भी याद रखना most economical triangular channel is the half of square, अगर डायगोनल्स क्या हो गए, स्ट्रेट हो गए। ऐसे trapezoidal channel है, इस सारे डेटा आपको याद रखना है, ये सारी चीज यहाँ पे मेंशन की गई है। अब मैं सारी चीज नहीं बता रहा, बस ये ध्यान देना। जैसे trapezoidal channel भी is half of the regular hexagon, ठीक है, रेगुलर हेक्सागन। अगर इसकी जो स्लोप है, साइड की स्लोप है, अगर साइड की स्लोप कांस्टेंट है तो उस केस में ना हम इसके अंदर एक सेमी सर्कल को इंस्क्राइब कर सकते हैं, ठीक है, इंस्क्राइब कर सकते हैं। और इस केस में हमारे पास अगर when slope is varies, अगर स्लोप वेरी करी तो उस केस में क्या करना है, आपने कुछ नहीं करना, trapezoidal channel है is half of regular hexagon, ये ध्यान रखना है। ये कितना होगा 120 डिग्री, और ये क्या हुआ 120 डिग्री। अब जब 120 डिग्री तो साइड का क्या होगा 60 डिग्री। यहाँ से गेट में क्वेश्चन पूछा ही जाएगा, ये बात आपको ध्यान देना है। अब मोस्ट इकोनॉमिकल है आपका सेमी सर्कुलर चैनल है, ठीक है, most economical semi circular channel है। हमारे पास टू वाई है, ये, ये वाई है, ये सारी चीज डेटा है। A equal to pi Y square by two, wetted area और वेटेड पेरीमीटर क्या होगा पाई वाई, और टॉप विड्थ कितनी होगी T equal to two Y, और आर इक्वल टू क्या hydraulic radius Y by two है, D equal to pi Y by four, Z equal to root A cube by T. ये याद रखना है आपने। और ये डेटा थोड़ा मैं ये बताता हूँ क्योंकि इसमें थोड़ा पैरामीटर पे आपने ध्यान देना है। <coughs> जैसे मोस्ट इकोनॉमिकल सर्कुलर चैनल है, मैंने सर्कल बना दिया, ठीक है। अब क्या करें कि ये वाई डेप्थ है, ये मतलब जितना फ्लो डेप्थ बोल सकते हैं, और ये टोटल डेप्थ है चैनल की। अब क्या करना है कि एरिया हमें पता है कि अगर मैं इसका एरिया निकालूं, ये भी याद करने की जरूरत नहीं है एरिया, ये मैं ये बोलता हूँ कि याद रख, मैं रखना, आपको बस सर्कल की प्रॉपर्टी के बारे में पता होना चाहिए। ये आप 5 सेकंड में निकाल दो ये एरिया क्या होता है इसका, ठीक है। बट, बट मैंने यहाँ पे लिख दिया है क्योंकि मैं इसलिए लिखा है कि अगर किसको निकालना नहीं आता, मतलब ये हो जाता है, प्रॉब्लम आती है निकालने में, ठीक है। तो आपने क्या करना है, A equal to R square by two, two theta minus sine two theta by, ये सारी चीजें। अब एक बात यहाँ पे ध्यान रखना, जब भी आप एरिया निकालोगे जो थीटा होगा नहीं हमेशा रेडियन में होगा, किसमें होगा, theta will be always in radian, and two theta यहाँ पे डिग्री में होगा, डिग्री में, क्योंकि साइन थीटा 30 डिग्री की वैल्यू ऐसे अगर हम बोले तो वन बाई टू, तो उसी तरह से इसमें भी 30 डिग्री। अगर माना थीटा की वैल्यू 30 होती तो आपको इसको रेडियन में बदलना होता thirty into pi by one eighty. हम रेडियन माप इक्वल टू क्या होता है, रेडियन इक्वल टू होता है one by sorry pi by one eighty into degree measure, ठीक है। तो आपको ये ध्यान देना है। अगर P equal to two three कितना थीटा आर है, तो थीटा यहाँ के बीच थीटा की वैल्यू होगी वो रेडियन में होगी, pi by one eighty into degree measure, okay. तो आपको ये बात ध्यान देनी है। अब देखो आप, <coughs> अगर हमें चेजिस इक्वेशन है, अगर इस केस में चेजिस इक्वेशन देखो, अगर हमने मैक्सिमम वेलोसिटी निकाली तो उस केस में आपको ध्यान देना है टू थीटा की वैल्यू कितनी होगी, टू थीटा की वैल्यू होती है two fifty seven point five degree, okay, two fifty seven point five degree. और जो फ्लो डेप्थ होनी चाहिए वो कितना होगी, zero point eight one D, और आर की वैल्यू होती है जीरो पॉइंट थ्री डी। ये बात आपको ध्यान देनी है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेटा है जो मैंने बता रखा ना, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं बार बार बता रहा हूँ क्योंकि जो भी सारी चीज़ें ये मैंने खुद ड्राइव करके निकाली है मोस्ट क्या इकोनॉमिकल चैनल्स कौन कौन से होते हैं, ठीक है। अगर हम ये बोले कि इन सभी में से वेटेड पैरामीटर सबसे कम किसका है तो हम बोलते हैं सेमी सर्कुलर का वेटेड पैरामीटर सबसे कम होगा। ये आपको पता है पाई पाई इसकी चेक कंपेयर करो किसी किसी भी चैनल से आप कंपेयर करो, ओके। तो देखो यहाँ पे मैंने थीटा टू थीटा की वैल्यू कितनी बोली, two fifty seven point five degree, okay. Y की value zero point eight one D और R equal to zero point three D. आपको सारी चीज़ें याद होनी चाहिए, ये बहुत आसान है ये सारी चीज़ आपको मैंने ये बोला है कि सारी चीज़ याद नहीं रखनी, इसमें आपने B equal to two I याद करना है और इसमें triangular channel में आपको जो याद रखना है ना एम इक्वल टू वन, मैं तो एक ही चीज़ याद रखता हूँ फिर सारी निकाल लेता हूँ सेकंडों में। ये क्या है, एम इक्वल टू वन याद रखना है, कोई दिक्कत नहीं। और इसमें क्या याद रखना है, इसमें एक चीज़ याद रखना है M equal to one by root three और सारी चीज़ निकाल लेंगे। M equal to one by root three याद रखना है और ध्यान देना कि स्लोप एम किस रिस्पेक्ट में लिया है, one vertical to M horizontal, तब आपको अगर एम की वैल्यू पता है तो सारी चीज आप निकालोगे। <coughs> अब यहाँ पे नाम, हाँ ये हो गया। अब according to Manning's equation, Manning's equation ये तो चेजीज इक्वेशन के अकॉर्डिंग था ये, अब मैनिंग्स इक्वेशन के अकॉर्डिंग भी सेम आता है, सेम सेम, ओके। अब क्या करना है, condition for the maximum discharge, condition for maximum discharge क्या होगा, maximum discharge condition Chezy's equation के अकॉर्डिंग क्या होगा, थीटा की टू थीटा की वैल्यू कितनी होगी, 308 डिग्री, कितनी? 308 डिग्री, एंड are की वैल्यू 0.29 डिग्री। याद रखना ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड वाई की वैल्यू है, ये एक कई बार एग्जाम में पूछा है, जैसे एसएससी में भी छो, मतलब छोटे एग्जामों में ये पूछा जाता है, ये ये कि मतलब कि डेप्थ कितनी होनी चाहिए कि ताकि हमारी वेलोसिटी मैक्सिमम हो। तो वेलोसिटी के केस में कितनी होनी चाहिए, 0.81 डी, और डिस्चार्ज के केस में कब कितनी होनी चाहिए अगर चेजेस इक्वेशन है 0.95 D, depth of the channel, okay, D मतलब डेप्थ ऑफ चैनल, वाई मतलब फ्लो डेप्थ, जितने मतलब जितने चैनल में वाटर फ्लो कर रहा है। अब है मैक मैनिंग्स इक्वेशन के अकॉर्डिंग टू थीटा अकॉर्डिंग कितने होते हैं, 302 डिग्री 22 मिनट, और वाई डेप्थ कितनी होती है 0.938 डी। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मतलब जो क्लासरूम में, अगर मैं क्लासरूम की बात करूं तो क्लासरूम में अगर एफिशिएंट चैनल की बात की जाए, एफिशिएंट चैनल कर, को करने में, कंप्लीट करने में 12 या 13 घंटे लगते हैं। और यहाँ पे सोचो आप, ये तो मैं अभी समझा रहा था, अगर आप सही से करोगे, एक चीज यहाँ पे क्या याद रखना, b equal to two I सारे ड्राइव कर दोगे, यहाँ पे क्या एम इक्वल टू वन सारा ड्राइव कर दोगे, और यहाँ पे m equal to one by root three सारा ड्राइव कर दोगे, फिर आ जाएगा सारा। अब यहाँ पे क्या रखना है याद, यहाँ पे तो कुछ याद रखना ही नहीं है, जो कि सेमी सर्कल की प्रॉपर्टी होती है वही तो आ रहा है। अब एक बात बताओ, अगर हम इसकी बात करें तो ये एरिया इक्वल टू क्या, pi y square by two ही आएगा क्योंकि यहाँ पे, ओके। तो आपको ये बात ध्यान देना, जैसे सर्कल का एरिया क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, ओके। अगर हम मैं बोलूँ कि हाफ सर्कल का एरिया क्या होता है तो pi r square by two, मतलब आर का काम यहाँ क्या होना कर रहा है, डेप्थ, तो pi y square by two. तो इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं, इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं। यहाँ पे एरिया की एरिया तो निकाल लोगे, ये एक दो चीज आपको याद करनी है क्योंकि ये ड्राइव करने में टाइम लग जाता है। जब मैंने ड्राइव किया था तो थोड़ा सा मतलब टाइम लग जाता है। इस चीज को या, इस डेटा को आपको याद रखना है, ये वाला जो डेटा है इतना वाला, इसको याद रखना है। लेकिन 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 इसमें आपको एक चीज ये याद रखनी है, सारी चीज याद करने की कोई जरूरत नहीं जो मैंने अभी तक बता दिया, और सारी चीज आप ड्राइव कर। अगर कोई भी पहली बार देख रहा है ये वीडियो तो आपको क्या करना है, आपको तो याद रखना ही पड़ेगा। तब भी मैं आपको ये बता देता हूँ, अगर कोई भी किसी को ये पता है कि आर इक्वल टू क्या होता है, wetted area by wetted perimeter, तो आपको बताऊँ सबसे पहली बात है कि आर को याद रखना है, आर और एरिया को। अगर आर और एरिया याद है तो मतलब और सारी चीज निकल जाती है। तो देखो ये मैंने मोस्ट इकोनॉमिकल चैनल के बारे में बता दिया है। और हाँ, अगर कोई भी एस्पिरेंट ऐसा है जो मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहा है तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दे, ताकि आप इसी तरह की वीडियो मिस ना हो आपसे। Thank you.